आप देखते हैं ये शॉर्ट सेल रिपोर्ट के बाद तीनों बॉन्ड का क्या हुआ है। इस चार्ट में दूसरी चीज़ देखने लायक ये है, उस वर्ड का नाम है Trust. क्या मैं आप पे विश्वास करता हूँ या नहीं करता हूँ? नमस्कार, मैं वादा करता हूँ कि Adani वाले इशू पे ये मेरा लास्ट वीडियो होने वाला है, लेकिन जो चीज़ें मैंने चर्चा करी थी उनका एक लॉजिकल कंक्लूजन तक उन्हें पहुंचाना ज़रूरी था, स्पेशली प्राइस एक्शन जो stock market में हुआ है और जो आज क्रेडिट मार्केट में हुआ है, क्योंकि कुछ बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ें हुई हैं, तो इसलिए मैं एक लास्ट वीडियो बना दे रहा हूँ। इसमें आपको कुछ चीज़ें समझ में आ जाएंगी। और वीडियो शुरू करने के पहले एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि एक हम स्टार्टअप लॉन्च कर रहे हैं, एक रियल स्टार्टअप, रियल बिजनेस कुछ ही दिनों में, और उस स्टार्टअप की जो हमारी जर्नी रही है उसको रिलेटेड हमने कुछ रियल वीडियोस बनाए हैं। जो भी एक बिजनेस जो आज बिल्ड करना चाहता है, चाहे आप यंग हैं, चाहे ओल्ड हैं, चाहे मिडिल एजड हैं मेरी तरह, अगर आपको बिजनेस बिल्ड करना है, एक वाकई का व्यापार तैयार करना है, तो एक बिजनेस बिल्ड करने के लिए जितने चैलेंजेस होते हैं, चाहे वो लोगो डिज़ाइन हो, चाहे प्रॉब्लम डेफिनेशन हो, चाहे को फाउंडर आपको ढूंढना हो, कैसी टीम बनानी होती है, आपके अगर कोई प्रोडक्ट आप बेचना चाहते हैं उसकी प्राइसिंग कैसे होगी, जितने इशू से हम डील करते हैं, तो इन सारी इश्यूज़ को हमने डील किया है छोटे-छोटे वीडियोस में जो रियल बिजनेस लेसन्स हैं। ये मैं कुछ लोगों के साथ एक स्टार्टअप कर रहा हूँ अपने परिवार में, और बहुत interesting purely technology based startup है छोटे बच्चों की किताबों के लिए। तो ये जर्नी आप लोगों के साथ हम उसमें चले हैं, और you know कुछ लोगों को डर है जैसे मेरे परिवार में कि शायद चले ना चले, पब्लिकली हम बातें करेंगे, लेकिन मुझे लग रहा है काफ़ी सारे लेसन्स जो बिजनेस के लिए किसी को चाहिए इसमें आप लोगों को ज़रूर मिलेंगे। कमिंग बैक टू Adani, तो पहली चीज़ मैंने एक ट्वीट किया था, एक थ्रेड ट्वीट किया था कुछ दिन पहले कि इसमें सबसे ज़्यादा नुकसान किसका हुआ है, रिटेलर का हुआ है, हम जैसे you know institution investor का हुआ है। मेरे ख्याल से सबसे ज़्यादा नुकसान इसमें Adani जी का ही हुआ है, क्योंकि ज़िंदगी में ना पैसे से बहुत बड़ा होता है नाम, और नाम कभी ख़राब नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो और Adani जी जिस तरह के इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स करना चाहते हैं उसके लिए बहुत सारे पैसों की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। वो एक टेक स्टार्टअप नहीं है कि छोटे से पैसे से डिजिटल प्रोडक्ट है बहुत बड़ा हो जाता है। ब्रिज बनाने हैं, एयरपोर्ट्स बनाने हैं, सोलर प्लांट्स बनाने हैं, you know ports बनाने हैं वगैरह वगैरह, इन सब के लिए बहुत पैसों की ज़रूरत पड़ती है। और इस तरह का पैसा सिर्फ इंस्टीट्यूशंस के पास ही है जो बड़े-बड़े हैं, इंडिया में भी हैं, बाहर भी हैं। और ये इंस्टीट्यूशंस आम तौर पे पहले किसी पे विश्वास करते हैं, Trust करते हैं। विश्वास अगर टूट जाता है ना तो बहुत दिक्कत होती है।
तो मुझे लग रहा है कि शायद एक ज़रूरी डील अभी आएगी या आनी चाहिए, जो मुझे लग रहा है कि नाम ठीक करने के लिए बहुत ज़रूरी है। प्रॉबली दो तीन बहुत मार्की जो ग्लोबल इन्वेस्टर्स हैं, चाहे वो सॉवरेन वेल्थ फंड्स हों चाहे इंडिया में हों, कुछ लोगों को ला के एक मार्केट को एक क्रेडिबिलिटी चाहिए कि सब ठीक है। ये बहुत ज़रूरी हो जाता है। 2008 में मैंने ट्वीट में एक जिक्र किया था, गोल्डमैन सैक्स ने मिस्टर बफेट को 10% डिविडेंड यील्ड का एक डील करी थी। उस तरह का कुछ मुझे लग रहा है कि शायद will help to bring credibility back. पहली चीज़। दूसरी चीज़, पहले शेयर मार्केट की बात करेंगे, फिर हम बॉन्ड मार्केट की बात करेंगे। stock market में अगर आपको याद होगा, विवेक के साथ जो मैंने एक लाइव वीडियो किया था Adani Issue पे ही, उसमें मेरा एक क्लियर कंक्लूजन ये था कि लास्ट चार पाँच सालों में सारे के सारे Adani शेयर एक साथ ऊपर चले हैं, लेकिन ये जो चीज़ें हुई हैं पिछले कुछ दिनों में, इसके बाद शेयर्स में डिफ्रेंसिएशन आएगा, एक Polarisation आएगा। मुझे लग रहा है कि आफ्टर दिस वीक और स्ट्रॉन्ग का थोड़ा फर्क डेफिनेटली हो जाएगा विद इन द ग्रुप, राइट।
ओह!
एक भेड़ चाल में नहीं चलेंगे कि सारी भेड़ ही व्हाइट कलर की,
समझ हुँ, हुँ, हुँ।
राइट। उसमें कुछ जेन्युइनली अच्छी भेड़ होंगी, कुछ बीमार होंगी जिनको आईसीयू ले जाएँगे, पॉसिबल है। तो डिफ्रेंसिएशन हो जाएगा, ये तो मुझे लग रहा है। अगर आप लास्ट दो तीन दिन का प्राइस एक्शन देखेंगे, वो Polarisation होना शुरू हो गया है। अगर आप प्योरली फ्राइडे प्राइस एक्शन देखें, तीन शेयर्स थे ग्रुप में जो ग्रीन में क्लोज किए, उनको मैंने ग्रीन कलर कर दिया है। Adani enterprises almost flat down two percent था। बाकी तीनों शेयर लोअर सर्किट में बंद हुए थे जिनको मैंने रेड में मार्क कर दिया है। तो इक्विटी मार्केट भी, हमारा शेयर बाजार भी अब अच्छी बुरी जो भी शेयर बाजार के एनालिसिस है, उन कंपनियों को अलग-अलग करना शुरू कर दे रहा है और ये थीसिस प्ले आउट हो रही है। इस चार्ट में दूसरी चीज़ देखने लायक ये है कि आप एब्सोल्यूट मार्केट कैप देखिए, जो कंपनियाँ ग्रीन में क्लोज हुई थी और जो रेड में क्लोज हुई थी, जो रेड में क्लोज हुई थी उनका एब्सोल्यूट मार्केट कैप अभी भी बहुत ज़्यादा है। तो मे बी कि थोड़ा पेन अभी यहाँ और भी बचा है, क्योंकि इन सब जो रेड वाली कंपनियाँ हैं इनका अभी मार्केट कैप 19 से 20 बिलियन डॉलर है, जबकि आज के दिन पोर्ट्स, अंबुजा और एसीसी मिला के ही टोटल 25 बिलियन डॉलर है। ऑब्वियसली कैश फ्लो डिफरेंसेस है वगैरह वगैरह, लेकिन सोचने वाली बात है। दूसरा है कि अगर आप एक प्योरली फंडामेंटली देखें तो एक सोलर एसेट होता है और लेट्स से एक पोर्ट है या सीमेंट प्लांट है। सोलर एसेट की एक फाइनाइट लाइफ होती है 25 साल, उसके बाद कोई टर्मिनल वैल्यू नहीं होती है जब तक पीपीए होता है। लेकिन टर्मिनल वैल्यू पोर्ट की और सीमेंट की एक सोलर प्लांट से ज़्यादा होती है। तो मुझे लग रहा है कि इक्विटी मार्केट में भी जो Polarisation शुरू हुआ है विद इन द ग्रुप, ये और बहुत ज़्यादा होने वाला है।
अब मज़ा आएगा बॉन्ड मार्केट की बात करने में कि बॉन्ड्स में क्या हुआ है। यहाँ मैं आपको तीन बॉन्ड्स दिखाता हूँ। जो लाल लाइन है वो है प्लेन वेनिला adani ग्रीन का बॉन्ड। जो ग्रीन लाइन है वो भी adani ग्रीन का ही बॉन्ड है, सेम कंपनी का बॉन्ड है, लेकिन वो बॉन्ड एसेट बैक्ड है। बेसिकली वो एक रिस्ट्रिक्टेड बॉन्ड है जिसमें तीन चार एसेट्स हैं कि ये एसेट से जितने पैसे आएँगे पहले इस बॉन्ड होल्डर के पास जाएँगे। तीसरा जो बॉन्ड है जो ब्लू कलर का है वो adani port का बॉन्ड। अब आप इन तीनों का प्राइस एक्शन देखो। बिफोर द फियास्को तीनों प्रॉबेबली 92 से 98 सेंट्स में ट्रेड कर रहे थे, ज़्यादा डिफरेंशिएशन तीनों बॉन्ड में नहीं था। जहाँ एफपीओ की बात आई, जो लाल रंग है, जो लाल लाइन है आपने देखा होगा, वो थोड़ा अपटिक आई थी कि अगर पेरेंट में कैश फ्लो आएगा तो ये बॉन्ड की सस्टेनेबिलिटी बेटर हो जाती है। आप देखते हैं ये शॉर्ट सेल रिपोर्ट के बाद तीनों बॉन्ड का क्या हुआ है। सबसे खराब पोजीशन रही है, जो रेड लाइन है वो है adani ग्रीन के वनीला बॉन्ड की, जो एसेट बैक्ड टेक्निकली नहीं है। यानी कि बॉन्ड में भी एक हायरार्की होती है, हायरार्की होती है कि जो हाईएस्ट सीनियर सिक्योर्ड है, जो एसेट बैक्ड होता है, उसको सबसे पहले पैसा दिया जाता है, उसके बाद बाकी बॉन्ड्स को दिया जाता है, इक्विटी वालों को तो एज वी नो सबसे लास्ट में मिलता है। तो adani ग्रीन में भी दो बॉन्ड हैं, जो ग्रीन कलर है और जो रेड कलर है। इसमें भी आप क्लियरली बॉन्ड मार्केट का डिफरेंशिएशन देख सकते हैं। उसमें भी जो एसेट बैक्ड बॉन्ड है उसका भाव अभी ज़्यादा है, जो एसेट बैक्ड नहीं है सेम कंपनी का उसका भाव कम है। और जो एसेट बैक्ड बॉन्ड है वो और पोर्ट्स का बॉन्ड बहुत सिमिलर ट्रेड कर रहे हैं, तो बॉन्ड मार्केट उन दोनों बॉन्ड को बहुत सिमिलर इस प्रोफाइल में देख रहा है। और एक और चीज़ ज़रूरी है इन बॉन्ड्स में समझने की कि ये तीनों बॉन्ड 2024 की मैच्योरिटी के ही हैं, प्रॉबेबली 2-3 महीना प्लस माइनस। तो मैच्योरिटी प्रोफाइल सिमिलर है, रिस्क प्रोफाइल अलग-अलग है, सेम कंपनी के दो बॉन्ड हैं, दोनों का प्राइस डिफरेंस देख लो। तो बॉन्ड मार्केट जो है ना वो बहुत स्मार्ट होता है ऑब्वियसली, क्योंकि उन, उन, उनको एसेट बैकिंग चाहिए, पैसे जल्दी चाहिए, पैसे टाइम पे चाहिए एंड सो ऑन। adani जी का जो सपना है, उनको जितना पैसा रेज करना है उनको वो पैसा बॉन्ड मार्केट से ज़्यादा मिलेगा। और बॉन्ड मार्केट में क्रेडिट रेटिंग, ये सारी चीज़ें is boils down to one word, उस वर्ड का नाम है Trust. क्या मैं आप पे विश्वास करता हूँ या नहीं करता हूँ? और ये नाम adani जी को बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। I am sure he is a very capable businessman, वो हमसे ज़्यादा समझते हैं कि क्या दिक्कत है, उन्हें क्या करना है। बट एक अच्छी डील उन्हें चाहिए जहाँ कुछ मार्की इन्वेस्टर्स आके इक्विटी में इन्वेस्ट करें, बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करें एंड सो ऑन। लेकिन फाइनली Polarisation हो जाएगा, कुछ बॉन्ड्स जो बेटर बैक्ड हैं वो बेहतर करेंगे। और लास्ट में अगर आपको वो कबूतर वाला वीडियो याद है, उसमें साफ एक जिक्र मैंने किया था कि तेजी में सब एक साथ हैं, सब यूनाइटेड रहते हैं, लेकिन मंदी में ना कोई किसी का दोस्त नहीं है। सारे कबूतर ना एक साथ उड़ना चाहते हैं, एक साथ उड़ जाते हैं, इसलिए शेयर प्राइस हमेशा सीढ़ियों से चढ़ती है और लिफ्ट से उतर जाती है। और यही हो रहा है कि मंदी में ना कोई किसी का दोस्त नहीं है, सबको एक साथ निकलना है। तो यही है, ये मेरा लास्ट वीडियो रहेगा इस इशू में। आई होप आप लोगों को कुछ चीज़ें समझ में आई जो स्पेशली क्रेडिट मार्केट्स में लोगों को नहीं ज़्यादा पता था। और जो स्टार्टअप सीरीज़ है, I I hope, I sincerely hope आप वो एंजॉय करेंगे। धन्यवाद। हर चीज़ में वी आर ऑल कबूतर्स। हम आते धीरे धीरे हैं, हम जाते साथ हैं। और जहाँ तक यूनिटी की बात है कि हम सब कबूतर मिल के कुछ कर लेंगे, ये सिर्फ तेज़ी में होता है। जहाँ मंदी आती है हमारा एनिमल बिहेवियर आ जाता है। जहाँ मैंने जो केमिकल लोचा वाली बात करी है, जब कॉर्टिसोल जो स्ट्रेस हार्मोन है अगर सारे कबूतरों में आ जाता है, कोई किसी का दोस्त नहीं है, तब सब एक साथ उड़ जाएंगे। तो तेजी में मैं भी आपका दोस्त हूं, आप भी मेरे दोस्त हैं। मंदी में आप भी मुझे भूल जाएंगे, मैं भी आपको भूल जाऊंगा कि कौन पहले बेच के निकल जाए।
Let's say fair value X है, थोड़े दिन के लिए वो फेयर वैल्यू के नीचे जाएंगे।
ओके।